Good evening everyone. A very good evening to all of you बच्चों and welcome back to the Sankalp batch GATE 2023 marathon session. तो यार ये power electronics का हमारा लास्ट मैराथन होने वाला है, that is the commutation circuits. तो आप लोग उम्मीद करता हूं बाकी के मैराथन्स देख चुके होंगे, रेक्टिफायर्स, चॉपर, इन्वर्टर्स, ठीक है, source inductance, power semiconductor devices, and now we will talk about commutation circuit. ठीक है, अब बेटा आप लोग को बहुत सारे बच्चों को लगता है कि commutation circuit GATE के सिलेबस में नहीं है। अगर आप GATE के सिलेबस को ध्यान से देखोगे तो उसमें commutation के बारे में बात की गई है, एक जगह commutation मेंशन्ड है, तो वहां पे आपका commutation circuit का क्वेश्चन इजीली फ्रेम किया जा सकता है। तो आप लोग पूरी तरह से इस चीज पे बिलीव करके चलो यार, जब GATE वाले सिलेबस में कुछ भी लिखते हैं ना तो they can ask a question at any point of time. ऐसा जरूरी नहीं है कि नहीं आ रही है तो पूछा ही नहीं जा सकता, ये तो आएगा ही नहीं, ऐसा कभी भी नहीं होगा। ठीक, चलिए तो आज का session स्टार्ट करेंगे बेटा, बट सबसे पहले आप लोग एक बार लाइक हिट कर देंगे और ज्यादा से ज्यादा शेयर कर देंगे, सबको बता देंगे कि Ankit सर लाइव आ चुके हैं, ताकि सभी बच्चे इस session के साथ लाइव कनेक्ट कर पाए। और इससे पहले मैं आगे बढ़ूं, मैं बता दूं बेटा GATE 2024 के एस्पिरेंट्स के लिए एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है that they can save up to 52%, ठीक है, 52% तक आप सेविंग कर सकते हो। अभी आपको Unacademy क्या दे रहा है, 12 महीने पे भी 3 महीने एक्स्ट्रा दे रहा है, 15 महीने पे भी 3 महीने एक्स्ट्रा दे रहा है, और साथ साथ बेटा आपकी प्राइसिंग को भी मिनिमाइज किया गया है। 12 plus 3 months is available at 27,486, 15 plus 3 months 3799, 12 plus 3 months iconic 37,100 और 15 plus 3 months iconic 41,299। आपको लिए जो ऑफर है बेटा ये सिर्फ कल तक वैलिड है, इसीलिए अगर ज्वाइन करना है फटाफट Unacademy ऐप पे जाओ और वहां पे ANKIT ESE कोड लगाओ और इस बैच का हिस्सा बन जाओ। ठीक है, चलिए तो शुरू करते हैं यार। Commutation का मतलब क्या होता है? देखो commutation का मतलब होता है जब हम thyristor को टर्न ऑफ करते हैं, यानी हम उसे ऑन स्टेट से ऑफ स्टेट में लाते हैं, या ये कह दो फॉरवर्ड कंडक्शन स्टेट से फॉरवर्ड ब्लॉकिंग स्टेट में लाते हैं। अब टर्न ऑफ करने के लिए देखो दो चीजें जरूरी हैं। पहले तो thyristor के करंट को रिड्यूस करना है बिलो द होल्डिंग करंट। जैसे ही thyristor below the holding current चला जाता है, thyristor का करंट, कौन सा करंट माने anode current, as soon as anode current goes below the holding current तो thyristor कंडक्शन नहीं करता।
अब देखो thyristor के अंदर बहुत सारे चार्जेस स्टोर्ड रहते हैं। जब ये कंडक्ट कर रहा होता है ना, उस समय पे इसके अंदर बहुत सारे चार्जेस इंजेक्ट हो जाते हैं। अब इन चार्जेस को आपको रिमूव करना है, जो भी चार्जेस गए हैं। तो इस प्रोसेस को हम कहते हैं रिवर्स रिकवरी, गेट रिकवरी, या ये कह सकते हो डिवाइस टर्न ऑफ। तो हमें क्या करना पड़ता है, scr को रिवर्स बायस करना पड़ता है ताकि उसके अंदर बैठे चार्जेस, उसके अंदर स्टोर्ड चार्जेस को हम लोग रिमूव कर पाएं, या फिर ये कह लो we can recover the blocking state of thyristor. ठीक है, तो commutation is defined as the process of turning off a thyristor. Once the thyristor starts conducting, gate terminal loses control. ये मैंने आपको बताया भी था पावर सेमीकंडक्टर डिवाइसेस में कि एक बार thyristor कंडक्ट करने लग गया तो गेट टर्मिनल कंट्रोल खो देगा। इसीलिए जब आपको उसे टर्न ऑफ करना है तो आपको ना उसके एनोड कैथोड के बीच में एक एक्सटर्नल सर्किट जोड़ना पड़ता है, जिस सर्किट को जाना जाता है commutation सर्किट के नाम से। ठीक है, अब commutation देखो बेटा दो तरह का होता है। एक होता है नेचुरल commutation. नेचुरल commutation का मतलब क्या होता है, जैसे हमारे रेक्टिफायर्स हो गए, जैसे हमारे एसी टू एसी कन्वर्टर्स हो गए, जहां पे कि सप्लाई एसी है। अगर आपकी सप्लाई एसी है तो सप्लाई की नेगेटिव हाफ साइकिल ऑटोमेटिकली आपके डिवाइस को रिवर्स बायस कर देगी। ठीक है, आपके जो सप्लाई है, जो सोर्स है, उसकी negative half cycle automatically thyristor को रिवर्स बायस कर देगी। तो इस तरह के commutation को हम जानते हैं by the name natural commutation. तो नेचुरल commutation का मतलब क्या हुआ, the nature of the supply itself reverse biases the thyristor, that is called as the natural commutation. और ये कहां देखने मिलता है बेटा, रेक्टिफायर में, एसी वोल्टेज रेगुलेटर में, और साइक्लो कन्वर्टर के भी एक कैटेगरी में, that is the step down. Cyclo converter दो तरह के होते हैं, स्टेप अप और step down. Step down cyclo converter का मतलब होता है कि output frequency is less than supply frequency. तो जिन साइक्लो कन्वर्टर की आउटपुट फ्रीक्वेंसी सप्लाई से कम होगी वहां पे भी आपको नेचुरल commutation देखने मिलेगा। जैसे मान लो ये क्या है, ये है बेटा single phase half wave rectifier with R load. आप लोगों को जब मैंने रेक्टिफायर कराया था बेटा, तो रेक्टिफायर के अंदर मैंने आपको बताया भी था, सर्किट टर्न ऑफ टाइम निकालना सिखाया था कि thyristor की वोल्टेज को प्लॉट करते हैं, वो वोल्टेज जितने ड्यूरेशन के लिए नेगेटिव आती है, यानी उतनी देर तक thyristor आपका रिवर्स बायस्ड है, और उस ड्यूरेशन को हम कहते हैं सर्किट टर्न ऑफ टाइम। अब आप यहां पे देखिए बच्चों कि यहां पे जो आपकी सप्लाई है, सप्लाई आपकी ऐसे साइनोसोइडल है, ठीक है, सप्लाई आपकी ऐसे साइनोसोइडल आ जाती है भाई। थोड़ा मोटा कर लेते हैं मार्कर का टिप, ठीक है, so that you can see better. अब आप क्या करते हैं बेटा, thyristor फॉरवर्ड बायस तो जीरो पे ही हो जाता है, लेकिन हम जीरो पे उसको ट्रिगर नहीं करते। हम उसको ट्रिगर कहां पे करते हैं बेटा, ट्रिगर उसको हम लोग करते हैं एट एंगल अल्फा। तो देखो गेट पल्स उसको दी जाती है अल्फा एंगल पे for a very very short duration of time. आपको पता ही है मिनिमम गेट पल्स विड्थ जो होती है that is in micro second. तो देखो मैंने ऐसे गेट पल्स दे दी है इसको। अब जब मैं गेट पल्स दूंगा <clears throat> मेरा thyristor ऑन हो जाएगा, तो मेरा जो आउटपुट है बेटा, output will become equal to the supply. Output जो है ना, जैसे ही thyristor ऑन होगा it will become equal to supply. लेकिन पता है रेजिस्टिव लोड की खासियत क्या होती है, आप पाई के आगे कंडक्ट नहीं कर सकते। क्यों सर? क्योंकि बेटा पाई के बाद आपका वोल्टेज नेगेटिव जाता है, जिस कारण से करंट नेगेटिव जाता है, और thyristor को ये कतई मंजूर नहीं होता कि भैया नेगेटिव करंट फ्लो करे। वो बेचारा एक ही डायरेक्शन में करंट ले जा सकता है, तो जैसे ही करंट नेगेटिव जाने की कोशिश करेगा वो बंद हो जाएगा। लेकिन सर ये वेवफॉर्म तो वोल्टेज का है। बेटा रेजिस्टिव लोड में वोल्टेज और करंट का वेवफॉर्म सेम होता है, तो अगर वोल्टेज नेगेटिव जाने की कोशिश करता है तो इवन आपका करंट भी नेगेटिव जाने की कोशिश करता है। ठीक है, तो यहां पे आप देखिए करंट का भी जो ग्राफ है ना वो सिमिलर आता है ऐसे। अब अगर thyristor वोल्टेज की बात करें बेटा, तो जब जब thyristor आपका ऑन होगा तब तब thyristor का वोल्टेज जीरो रहेगा, है ना। जब जब thyristor आपका ऑन होगा, यानी अल्फा से लेके पाई तक thyristor का वोल्टेज जीरो रहेगा। और जब thyristor आपका ऑफ होगा पता है, तब आपका आउटपुट जीरो होगा, और आउटपुट जीरो होने के कारण ये पूरा सप्लाई वोल्टेज thyristor पे आ जाएगा। जब आपका thyristor बंद होगा ना तो करंट जीरो हो जाएगा, जिस कारण से आउटपुट जीरो हो जाएगा, तो सप्लाई का पूरा वोल्टेज thyristor पे आ जाने वाला है। तो देखिए तो इस टाइप से। अब आप अगर यहां पे देखेंगे भाई कि आपका जो thyristor है वो रिवर्स बायस रहा है पाई एंगल के लिए, तो circuit turn off time will be pi by omega.
ठीक है, तो इसको हम लोग कहते हैं नेचुरल Commutation की जो सप्लाई की नेगेटिव साइकिल थी उसने अपने आप thyristor को रिवर्स बायस कर दिया। मुझे thyristor के अक्रॉस कोई एक्स्ट्रा सर्किट नहीं लगाना पड़ा in order to reverse bias the thyristor. और ऐसा सिर्फ तीन जगह हो सकता है, जैसा मैंने बताया, रेक्टिफायर्स में, एसी वोल्टेज रेगुलेटर में और स्टेप डाउन साइक्लो कन्वर्टर में। तो सर बाकी जगह क्या करते हैं? बाकी जगह बेटा हमें एक एक्स्ट्रा सर्किट लगाना पड़ता है between anode and cathode and that circuit is called as commutation circuit. तो जहां आपको एक एक्स्ट्रा Commutation circuit की जरूरत पड़ जाए ना मेरे बच्चों, आप उसको क्या बोलोगे? Forced commutation. खास करके इसकी जरूरत तब पड़ती है जब सप्लाई डीसी होती है, क्योंकि डीसी सप्लाई में तो नेगेटिव हाफ साइकिल आएगी नहीं। अगर नेगेटिव हाफ साइकिल नहीं आएगी तो डिवाइस अपने आप तो रिवर्स बायस होने से रही। तो इसको हम लोग कहां कहां यूज करते हैं? देखो इन्वर्टर में यूज करते हैं, इसको हम लोग चॉपर में यूज करते हैं और साइक्लो कन्वर्टर के स्टेप अप वाले वर्जन में यूज करते हैं। यानी स्टेप अप का मतलब where F naught is greater than F S, output frequency is greater than the supply frequency. बात क्लियर हो गई? तो ये तीन जगह forced commutation होता है। आपसे इस पे भी एक नंबर का सवाल पूछा जा सकता है कि किस पर्टिकुलर सर्किट के अंदर किस टाइप का Commutation देखा जाता है। अब forced commutation करने के चार तरीके हमारे सिलेबस में आते हैं बेटा, class A, class B, class C और क्लास डी। तो मैं आपको चारों तरीके के बताऊंगा। अब क्लास ए के अंदर देखो क्या होता है। क्लास ए के अंदर ये जो आपका रेजिस्टेंस है ये लोड है, और ये जो आपका एल और सी वाला पार्ट है ना मेरे बच्चों, ये आपने लोड में एक्स्ट्रा कंपोनेंट लगाए हैं फॉर Commutation. क्या किया आपने? ये वाले Commutation circuit का हिस्सा है। इसको ना हम लोग लोड Commutation भी कहते हैं, क्योंकि लोड के साथ लग रहा है ना Commutation circuit. क्या बोलते हैं इसको? Load Commutation. और ये पता है कहां सबसे ज्यादा यूज होता है? ये वहां यूज होता है बेटा जहां पे आपका लोड ही आरएलसी हो जाए, जैसे कि इन्वर्टर्स में। इन्वर्टर्स के अंदर जो आरएलसी अंडर डैम्ड लोड होता है ना, वहां लोड Commutation देखा जाता है। तो it is used in case of inverters. अब देखो यहां पे हम लोग क्या करते हैं, यहां पे हम लोग एल और सी का चुनाव, एल और सी की वैल्यू ऐसी लेके चलते हैं <coughs> that this circuit is under damped in nature. अगर ये सर्किट मेरे बच्चों अंडर डैम्ड है तो जो इसका करंट होगा, करंट वर्सेस टाइम जो आपको दिखेगा इसका, वो कैसा होगा? वो साइनोसोइडल होगा लेकिन एक्सपोनेंशियली डीके करेगा। और अंडर स्टेडी स्टेट आप क्या बोल सकते हो? अंडर स्टेडी स्टेट आपका कैपेसिटर ओपन हो जाएगा। अगर कैपेसिटर ओपन हो गया तो स्टेडी स्टेट में आपका करंट जीरो आ जाएगा। राइट है भाई? आपका स्टेडी स्टेट में कैपेसिटर ओपन हो जाएगा जिससे कि आपका करंट बन जाएगा जीरो। मेरे को बताइए क्लियर है सबको इतनी बात? तो ये जो करंट है ना, ये एक्सपोनेंशियली डीके होके जीरो जाने की कोशिश करेगा। तो यहां पे जो करंट आता है बेटा वो कैसा आता है देखो। अब जब ये करंट नेगेटिव जाने की कोशिश करता है ना, तब मेरा thyristor बंद हो जाता है। समझ में आ रही है कहानी क्या हुआ? आप अंडर डैम्प्ड क्यों बनाए? ताकि करंट आपका ऑसिलेटरी हो जाए। भले ही सप्लाई आपकी डीसी थी लेकिन आप करंट ऑसिलेटरी चाहते थे, तो जैसे ही करंट नेगेटिव गया यहां पे scr टर्न्स ऑफ, है ना। अब सर इसको लोड Commutation क्यों बोला गया? देखो एक चीज और समझिएगा, आप ऐसे अपनी मर्जी से लोड को थोड़ी ना बदल सकते हो भाई। किसी ने आर लोड लगाया, हम थोड़ी कह देंगे भाई हम तो एल और सी भी डाल रहे हैं क्योंकि वेवफॉर्म ही बदल गई। लेकिन अगर लोड ही बाय डिफॉल्ट आपका आरएलसी है तब हमें कोई समस्या नहीं है, क्योंकि आरएलसी लोड में अगर ये अंडर डैम्प्ड रहा तो इस तरह की वेवफॉर्म बनेगी और यहां पे स्टेडी स्टेट करंट जो है इस ग्राफ का जीरो है। समझ रहे हो ना, स्टेडी स्टेट करंट जीरो क्यों है? क्योंकि capacitor under steady state will be open, इसीलिए जीरो के अबाउट ऑसिलेशन दिख रहे हैं। अब यहां पे हमें चाहिए क्या? यहां पे हमको चाहिए, रिक्वायरमेंट क्या है अपनी, that zeta is less than one. ठीक है, जीटा कितना होता है भाई? R by two root over C by L is less than one. तो ये आपकी रिक्वायरमेंट है। ठीक है, Commutation में बेटा फॉर्मूला इंपॉर्टेंट है। मयंक मैं आपको फॉर्मूला समराइज भी कराऊंगा और मैं आपको इसके फॉर्मूलाज पे क्वेश्चन भी कराऊंगा, डोंट वरी। अब बेटा जब ये ऑसिलेशन हो रहे होते हैं, कंट्रोल की थ्योरी के अनुसार आपकी फ्रीक्वेंसी क्या होती है? Omega D which is omega N one minus zeta square under root. ठीक है, यही तो होती है फ्रीक्वेंसी। तो ये कितनी ड्यूरेशन के लिए कंडक्ट करता है? एक हाफ साइकिल के लिए कंडक्ट कर रहा है ना, माने पाई एंगल के लिए। देखो साइन की एक हाफ साइकिल ही तो आ रही है। तो thyristor का जो कंडक्शन टाइम है बेटा वो क्या हो गया, pi by omega D. Time में कन्वर्ट करोगे ना, टाइम में कन्वर्ट क्यों करोगे, क्योंकि एंगल है पाई। अगर मुझे यहां कंडक्शन टाइम चाहिए तो I will divide the angle by frequency. अब देखो जब कभी आपका रेजिस्टेंस बहुत ज्यादा हाई होता है तो आप सीरीज आरएलसी सर्किट ना बना के कैपेसिटर आर के पैरेलल में डालते हो, ठीक है। जब भी हाई रेजिस्टेंसेस होते हैं ना तो एक्चुअली कैपेसिटर्स पैरेलल में कनेक्ट किए जाते हैं रेदर देन इन सीरीज, क्योंकि क्या होता है ना, देखो कैपेसिटर की खुद की इंपिडेंस वन बाय ओमेगा सी के अनुसार काफी ज्यादा होती है। अगर आर और सी दोनों हाई हो गए तो ओवरऑल इंपिडेंस बहुत ज्यादा हाई हो जाएगा, इसीलिए सी उसके पैरेलल में लगाया जाता है। अब यहां देखिए स्टेडी स्टेट में कैपेसिटर ओपन, इंडक्टर शॉर्ट हो जाएगा, तो यहां पे at steady state, at steady state capacitor short, sorry capacitor open, inductor short, इस अनुसार करंट कितना आएगा भाई, करंट कितना आएगा, वीएस बाय आर. लेकिन मेरे बच्चों क्योंकि आर बहुत हाई है तो ये करंट जीरो तो नहीं है लेकिन बहुत ही लो रहेगा। आर क्योंकि बहुत ज्यादा है ना तो ये करंट आपका बहुत ही लो आने वाला है। तो देखो ऐसे मैंने लो करंट के लिए एक लाइन ड्रॉ कर लिया, ठीक है। <clears throat> अब यहां पे देखिए क्या होता है, यहां पे भी ना ऐसे स्टेडी स्टेट के अबाउट आपको एक्सपोनेंशियली डीकेइंग मॉडल नजर आएगा। अब यहां पे भी जो आपका करंट होगा ना वो ऐसे ही होगा, देखो ऐसे जीरो से चालू होगा। अब जैसे ये जीरो के नीचे जाने की कोशिश करेगा ये बंद हो जाएगा, ठीक है। जैसे ही करंट जीरो को क्रॉस करने की कोशिश करेगा ना, इट विल टर्न ऑफ। तो यहां पे भी सेम ही प्रोसेस है, बट आप जो है ना सीरीज आरएलसी वाला याद रखिएगा क्योंकि वही इन्वर्टर के अंदर आता भी है। और इन्वर्टर के क्वेश्चंस में हम लोग निकालते भी हैं भाई circuit turn off time. RLC under damped circuit लेके हम उसके फंडामेंटल के बेसिस पे सर्किट टर्न ऑफ टाइम भी निकालते हैं, जहां मैं फॉर्मूला भी आपको लिखवाता हूं tan inverse XC minus XL by R.
Whole divided by omega. पहले एंगल निकालते हैं tan inverse XC minus XL by R कि कितने एंगल से करंट लीड कर रहा है, फिर उसको ओमेगा से डिवाइड कर देते हैं, that gives us the circuit turn off time. तो अगर आपने इन्वर्टर्स कवर किया है तो आपको पता होगा इन्वर्टर में आरएलसी अंडर डैम्प्ड लोड में हम बोलते हैं there is a chance of load commutation, वहाँ लीडिंग पावर फैक्टर होता है और उससे एक circuit turn off time derive किया जाता है। क्लियर? तो क्लास ए Commutation याद रखें इन्वर्टर्स के अंदर काम आने वाला है। इसमें क्या पूछ सकता है, ये कंडक्शन टाइम पूछ सकता है, zeta must be less than 1 और ओमेगा डी का फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए, जो मैं मानता हूँ कंट्रोल थ्योरी के कारण हर बच्चे को पता होता है। अब अगले पे आते हैं बेटा क्लास बी Commutation, ये कहलाती है करंट Commutation. क्या कहलाती है ये? इसका एक और नाम होता है that is current commutation. Current commutation इसको क्यों बोलते हैं बेटा, कि इसके अंदर ये जो एलसी ऑसिलेटर बना है ना, एल और सी सर्किट, इसके करंट के माध्यम से हम इसको टर्न ऑफ करते हैं। अब देखो इस सर्किट के अंदर कुछ एजम्पशंस होते हैं बेसिक हमारे। अब सर एजम्पशंस क्या-क्या होते हैं, देखो एजम्पशन पहला होता है कि at t equal to 0 main thyristor is on, ठीक है, मेन thyristor ये है। Second, VC zero is supply voltage, VC जो है ना पूरा सप्लाई के बराबर चार्ज है कैपेसिटर। और तीसरा, लोड इज हाईली इंडक्टिव, ठीक है, that is I naught is constant, ठीक है, आई नॉट इज कांस्टेंट। अब आप बात को यहाँ पे समझेंगे बेटा, यहाँ पे अगर आप इतने सर्किट को अलग कर लेना जो thyristor के अक्रॉस लगा हुआ है, ये जो thyristor के अक्रॉस वाला सर्किट है, अगर आप इसको सेपरेट आउट कर लें तो this is what, this is your commutation circuit. यहाँ पे जो टीए है ना, टीए है आपका ऑक्सिलरी thyristor. ऑक्सिलरी thyristor माने एक सेकेंडरी thyristor जिसका काम है आपकी मदद करना thyristor को बंद करने में। तो ये बचा हुआ सर्किट जो है, जो सप्लाई है, मेन thyristor है, लोड है, this is basically your buck converter. ये क्या है आपका? बक कन्वर्टर है। अब देखो ये सर्किट काम कैसे करता है। कैपेसिटर पूरी तरह से चार्ज है भाई वीएस तक।
अब कैपेसिटर चाहेगा डिस्चार्ज होने का रास्ता खोजना। एक तो देखो रास्ता बनता है टीएम से, ऐसे क्लॉकवाइज करंट फ्लो करा के, लेकिन ये डायोड अलाउ नहीं करेगा, करेक्ट बात है ना, डायोड जाने ही नहीं देगा कैथोड से एनोड करंट। दूसरा रास्ता है नीचे से ऑक्सिलरी से, बट उसके लिए ऑक्सिलरी को ट्रिगर करना जरूरी है, तभी करंट आपका ऐसे फ्लो कर सकता है। तो देखो हम लोग यहां पे क्या करते हैं, हम बोलते हैं at t equal to zero auxiliary thyristor is fired, ठीक है, तो VC discharges through L and TA। अब यहां कैपेसिटर वोल्टेज की इक्वेशन क्या बनती है, it is VS cos of omega naught t, ये होती है। और यहां इंडक्टर करंट की इक्वेशन क्या बनती है, VS root C by L sine omega naught t. अब जब करंट साइन बन रहा है, ये इक्वेशन मैंने किस बेसिस पे लिखी है बेटा, एलसी ऑसिलेटर की बेसिक नॉलेज पे लिखी है, ठीक है। तो यहां पे जब ये इक्वेशन बेटा साइनोसोइडल आ गई करंट की, व्हेन करंट इज साइनोसोइडल, तो क्या होगा, करंट हाफ साइकिल के बाद रिवर्स होने की कोशिश करेगा, जो कि ऑक्सिलरी thyristor नहीं अलाउ करेगा, ठीक है। हम क्या बोल रहे हैं, आईएल, हम्म, थोड़ा लाइट कलर ले लेते हैं ना, हम्म, टेंड्स टू रिवर्स, ये वाला कलर आप लोगों को नजर आ रहा है, IL tends to reverse after half cycle, जिससे कि TA टर्न्स ऑफ, ठीक है। अब यानी कि omega naught T one equal to pi पे आपका TA बंद हो जाएगा, ठीक है जी। तो यानी कितने टाइम पे, पाई बाय ओमेगा नॉट, यानी पाई रूट एल सी, क्योंकि ओमेगा नॉट तो वन बाय रूट एल सी होगा। अब बेटा यहां पे वीसी कितना आएगा, वीसी अगर देखोगे at omega naught T equal to pi, pi पे वीसी यानी कॉस हो जाएगा माइनस वन, तो माइनस वी एस, तो ये वीसी आपका आ गया माइनस वी एस। ये बात क्लियर हो गई, वीसी बिकम्स माइनस वी एस। बताइए मुझे यहां तक क्लियर है चीजें?
बताइए भाई, ये चीज क्लियर हो गई? तो यानी कैपेसिटर ने डिस्चार्ज होके अपनी पोलैरिटी को रिवर्स कर लिया। अब बेसिकली यहां पे आने के बाद ना कैपेसिटर की पोलैरिटी ऐसे हो जाएगी। अब आप ये कह सकते हो कैपेसिटर उल्टी डायरेक्शन में पूरी तरह से चार्ज्ड है, उल्टी दिशा में पूरा चार्ज है। अब ये डिस्चार्ज होना चाहेगा बेटा एंटी क्लॉकवाइज, करेक्ट बात है ना। अब ये डिस्चार्ज होना चाहेगा एंटी क्लॉकवाइज, बात समझ में आ रही है? अगर ये डिस्चार्ज होना चाहेगा बेटा एंटी क्लॉकवाइज, तो इस बार ये डायोड नहीं रोकेगा, इस बार ये डायोड नहीं रोकेगा, अब ये जाने देगा। बट आप कहोगे सर मेन thyristor तो रोकेगा। अरे नहीं भाई, मेन thyristor में दो करंट आएंगे, एक कैपेसिटर का और एक लोड वाला। केसीएल से सोचो ना, अगर डायोड से भी एक करंट आने लग गया कैपेसिटर का, तब भी मेन thyristor के अंदर तो दो करंट हो जाएंगे, एक कैपेसिटर का और एक लोड का। बात क्लियर हो गई? चलिए, तो देखो यहां पे अब क्या है कि कैपेसिटर की वोल्टेज रिवर्स हो चुकी है वीएस, ठीक है। तो कैपेसिटर का करंट इस दिशा में जाने की कोशिश करता है, तो मेन thyristor का जो करंट है ना वो आई नॉट और इसके कॉम्बिनेशन से बनता है। लेकिन पता है क्या, मैं यहां पे जो है करंट की डायरेक्शन रिवर्स करूं, वोल्टेज की पोलैरिटी रिवर्स करूं, ये सब मैं नहीं करता। देखो मैं क्या कहता हूं कि आफ्टर, अनुज बेटा इस सब चीज में मेरे पास कोई कंट्रोल नहीं है, ठीक है। After omega naught t equal to pi, LC oscillator, ठीक है, एलसी ऑसिलेटर इज फॉर्म्ड। आपको अगर इंटरेस्ट है इस लेक्चर में प्लीज अटेंड कीजिए, otherwise you can leave. Main thyristor and diode, ठीक है जी, एलसी ऑसिलेटर फॉर्म हो जाएगा। अब मैं क्या बोलता हूं ना, मैं वीसी की सेम इक्वेशन लेके चलूंगा, वीसी और आईएल की। सर वीसी और आईएल की सेम इक्वेशन क्यों लेके चलेंगे? क्योंकि मेरे बच्चों पाई के बाद तो कॉस अपने आप नेगेटिव आता है, ये सोच के देखो ना, it is automatically negative after pi. तो मैं क्यों साइन रिवर्स करूं, मेरे को वैल्यू अपने आप नेगेटिव मिल जाएगी। ऐसे ही आईएल ये भी तो अपने आप नेगेटिव आ जाएगा, आपको क्या जरूरत है डायरेक्शन पलटने की, ठीक है, ये भी तो अपने आप नेगेटिव आ जाएगा पाई के बाद, तो आप मत पलटो डायरेक्शन। यानी कि आप आईसी का डायरेक्शन कैसे रखें, आप आईसी का डायरेक्शन ऐसे ही रख लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, बट ये अपने आप नेगेटिव आ जाएगा। अब अगर आप इस नोड पे केसीएल लगाते हो तो आप कह सकते हो मेन thyristor का जो करंट है that is I naught plus IC. ये जो आईसी की पीक वैल्यू है ना, इसको आईसीपी लिख देते हैं। क्या लिख देते हैं? ICP sine omega naught T. <clears throat> तो हम क्या कहते हैं कि मेन thyristor तब बंद होगा जब उसका करंट जीरो हो जाएगा। मैंने तो ये बोला था होल्डिंग करंट से नीचे चला जाए, बट आइडियली होल्डिंग करंट को जीरो ले लेते हैं। तो हम कहते हैं जब करंट जीरो हो जाएगा तब आपका मेन thyristor अपने आप बंद हो जाएगा। तो मैं कहता हूं एट टी टू, टी टू एक ऐसा टाइम है जहां मेन thyristor का करंट जीरो हो जाए, तो I naught is minus I C P sine omega naught T two. तो पता है टी टू क्या आ रहा है? टी टू आएगा क्योंकि साइन नेगेटिव आ रहा है ना, तो थर्ड क्वाड्रेंट बनेगा, और बनना भी चाहिए क्योंकि आप पाई से आगे की बात कर रहे हो। <clears throat> आप तो पाई से आगे की बात कर रहे हो ना बंधु। जब आप पाई से आगे की बात कर रहे हो तो करंट में जो टाइम आएगा वो पाई से बड़ा आना चाहिए, तो इसीलिए पाई प्लस थीटा आ रहा है। अब इस टाइम पे वीसी कितना आएगा? वीसी में कॉस में जब आप पाई प्लस थीटा डालते हो, कॉस में जब पाई प्लस थीटा डालते हो तो माइनस कॉस बनता है। क्या बनता है? माइनस कॉस, ठीक है। तो ये आ जाती है वैल्यू, इसे कहते हैं माइनस वी आर, एक तरह से रेसिडुअल वोल्टेज। अब आप ये समझ सकते हो यहां thyristor को बंद करने में किसका सबसे बड़ा रोल था बेटा? सबसे बड़ा रोल था आपके कैपेसिटर के करंट का, जिसने लोड के करंट को कैंसिल किया और thyristor के करंट को जीरो बना दिया। बताइए बात क्लियर है? thyristor के करंट को जीरो बना दिया by cancelling the load current. <clears throat> बोलो भाई, क्लियर टू एवरीवन? चलिए अब mode number three, mode number three में क्या है देखो, कैपेसिटर पे ऐसे वोल्टेज आई हुई है वी आर। अब लोड कह रहा है भैया हमको चाहिए आई नॉट। अब मेन thyristor बंद है, ऑक्सिलरी तो पहले ही बंद हो चुका था, अब ये करंट जाए तो जाए कैसे? तो बेटा ये करंट जाता है सप्लाई से होके, कैपेसिटर इंडक्टर से होके लोड में।
अब अगर इंडक्टर का करंट कांस्टेंट हो गया, देखिए आईसी और आईएल दोनों के दोनों हो गए आई नॉट, तो अगर आईएल कांस्टेंट हो जाता है तो जो इंडक्टर का वोल्टेज है L D I L by D T, ये जीरो हो जाता है, तो आपका इंडक्टर हो जाता है शॉर्ट। ठीक है, इंडक्टर हो जाता है शॉर्ट। और क्योंकि कैपेसिटर का वोल्टेज आप ऐसी पोलैरिटी से लेते हो, आप ये बोल रहे हो ना VC at T two is minus V R, तो यानी आपने वीसी की पोलैरिटी नहीं बदली, क्योंकि वीसी की पोलैरिटी उल्टी आ रही है इसीलिए वैल्यू में नेगेटिव आ गया। ठीक है, इसीलिए आपका वैल्यू में नेगेटिव आ गया भाई। ठीक है जी, अब आप क्या कहेंगे, C D V C by D T is I naught, D V C is I naught by C D T. अब आप क्या कहिएगा कि भैया डीवीसी को जब इंटीग्रेट करा जाए तो स्टार्टिंग पॉइंट जो होगा वो माइनस वी आर होगा और वीसी कहां तक चार्ज होगा, वीएस तक, जो उसकी ओरिजिनल वैल्यू थी। वैसे पहले तो ना एक काम करो, पहले वीसी की जनरल इक्वेशन ही निकाल लो। तो यहां से वीसी आ जाएगा आपके पास minus V R plus I naught by C T minus T two. अब आप यहां पे ध्यान से देखिए बेटा, इंडक्टर तो आपका शॉर्ट हो गया है, आपका जो मेन thyristor का वोल्टेज है वो वीसी के बराबर है, ये आपका वीसी के बराबर है। तो मेन thyristor कब रिवर्स बायस होगा भाई? मेन thyristor तब तक रिवर्स बायस रहेगा जब तक वीसी नेगेटिव है। आप कह सकते हो TM remains reverse biased till VC is less than equal to zero. तो वीसी को आप जीरो रख के देखिए ना भाई, आप कहिए वीसी आपका जीरो आता है कितने टाइम पे, टी थ्री पे, टी थ्री पे जीरो आता है। तो T three minus T two क्या हुआ, ये हुआ C V R by I naught.
ये होता है बेटा सर्किट टर्न ऑफ टाइम, यानी thyristor कितनी देर तक रिवर्स बायस रहा, that is the circuit turn off time. और पता है ये आपका जो कैपेसिटर है इसमें से आपका जो करंट है, करंट आई नॉट जो जा रहा है ये तब तक जाता रहेगा जब तक कैपेसिटर वीएस तक चार्ज ना हो जाए, कैपेसिटर वापस से ना फुली चार्ज ना हो जाए वीएस तक, ठीक है। तो VS is minus VR plus I naught by C. अब ये बताओ आप लोगों को इसकी वेवफॉर्म देखनी है, फॉर्मूले लिखवा दूं, बताओ बताओ भाई फटाफट। आप लोगों को इसकी वेवफॉर्म देखनी है, सिर्फ फॉर्मूले लिखवा दूं मैं। अब इसके बाद पता है क्या होता है, लोड को तो आई नॉट चाहिए ही, कैपेसिटर फुली चार्ज हो चुका है। इसके बाद आपका ना लोड के अक्रॉस एक फ्री व्हीलिंग डायोड होता है, वो कंडक्ट करने लगता है। Beyond T four free wheeling diode turns on and I naught free wheels through diode. ठीक है जी। Commutation से बेटा एलसी ऑसिलेटर से रिलेटेड सवाल तो आया है, बट डायरेक्टली ऐसे नहीं कि class B class D commutation इस टाइप से। देखो क्वेश्चन तो फॉर्मूले से बनेगा, मैं कराने के लिए वेवफॉर्म करा सकता हूं, वो आपकी अंडरस्टैंडिंग में हेल्प करेगी। ऑब्वियसली जितना सब आपने अभी डेरिवेशन किया है ये सब आप विजुअलाइज कर पाओगे, बस ये है, ठीक है। वेवफॉर्म से सिर्फ क्या होगा ना, आपका विजुअलाइजेशन बढ़ेगा, लेकिन क्वेश्चन में डायरेक्टली फॉर्मूला अप्लाई होगा, इसीलिए पूछ रहा हूं वेवफॉर्म करनी है या सीधे फॉर्मूले पे जंप करना है। फॉर्मूला तो एनीवेज कराऊंगा ही, ऐसा नहीं है कि वेवफॉर्म या फॉर्मूला। क्वेश्चन ये वेवफॉर्म प्लस फॉर्मूला और ओनली फॉर्मूला, बताइए। हीरक ज्योति बेटा, अगर आप मेरी कोई भी प्लेलिस्ट देखोगे ना, it will be sufficient for all the exams. <clears throat> Pradyuman कह रहे हैं वेवफॉर्म बता दो, बाकी लोग का क्या कहना है भाई, जल्दी बताओ, टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, ये वाला मैराथन लंबा नहीं खींचेंगे, commutation circuit बहुत लंबा टॉपिक नहीं है, जल्दी बोलो।
प्लस वेवफॉर्म, चलो ठीक है। देखो अब क्या होता है, वेवफॉर्म की अगर बात करें ना, फटाफट बनाने की कोशिश करते हैं। देखो सबसे पहले मैं बनाऊंगा मेन thyristor का करंट, ठीक है, मेन thyristor का करंट। इसके बाद मैं बनाऊंगा कैपेसिटर का करंट, इसके बाद मैं बनाऊंगा कैपेसिटर की वोल्टेज, इसके बाद हम बना लेते हैं क्या, thyristor की वोल्टेज नहीं, कैपेसिटर की वोल्टेज, और क्या बना सकते हैं, हम्म, मेन thyristor का करंट, कैपेसिटर का करंट, कैपेसिटर की वोल्टेज, बस इतना ही बना लेते हैं फिर और क्या, ठीक है। हाँ जी, हम्म, देखो मेन thyristor ना शुरुआत में आई नॉट करंट कैरी कर रहा था, ठीक है जी। कैपेसिटर का करंट आया था साइन और वोल्टेज आई थी कॉस, ठीक है जी। तो कैपेसिटर का करंट का मैंने मैक्सिमम बना लिया आईसीपी। ये जो आईसीपी है ना, पता है ये ज्यादा होना चाहिए हमेशा आई नॉट से, वरना ये कैंसिल नहीं कर पाएगा ना कभी भी आई नॉट को। आप ये चाहते हो कैपेसिटर का करंट लोड के करंट को कैंसिल आउट करे, तभी तो आपका thyristor बंद होगा। तो उसके लिए आपका जो आईसीपी है ना वो आई नॉट से बड़ा ही होना चाहिए। अब देखो यहां पे आईसी पहले मोड के अंदर साइनोसोइडल आया था, कैसा आया था ना, साइनोसोइडल आया था ऐसे। अब जब ये साइनोसोइडल आया था उस दौरान ऑक्सिलरी thyristor के थ्रू कंडक्शन हुआ था भाई। तो उस दौरान क्या हुआ था ना, आपका ये जो मेन thyristor था ये कांस्टेंट करंट ले जा रहा था लोड वाला आई नॉट, आराम से चिल करके, ठीक है। और कैपेसिटर की जो वोल्टेज थी वो कोसाइन थी, वो वीएस से माइनस वीएस स्विच हुई थी, ठीक है जी। कैपेसिटर की वोल्टेज कोसाइन आई थी, वो वीएस से माइनस वीएस स्विच हुई थी। लोड अपना आराम से, सॉरी thyristor अपना आराम से आई नॉट करंट कैरी कर रहा था और कैपेसिटर पे आया था साइन। अब जो सेकंड मोड था बेटा, उसमें कैपेसिटर का, उसमें कैपेसिटर के करंट ने मेन thyristor के करंट को काटा। तो आपका जो कैपेसिटर का करंट जाना चाहिए था ना, वो जाना तो कुछ इस प्रकार से चाहिए था। देखो जाने की उम्मीद तो ऐसी दिख रही थी, कि पूरा साइन जाएगा। लेकिन पता है क्या, जैसे ही इसका करंट माइनस आई नॉट हुआ है ना, जैसे इसका करंट आई नॉट को काटने लायक हुआ, तुरंत आपका मेन thyristor बंद हो गया। जैसे इसका करंट इस लायक हुआ ना कि आई नॉट के बराबर हो जाएगा, आई नॉट को काट देगा, तो मेन thyristor आपका बंद हो गया। तो यहां पे मेन thyristor का करंट गिरता गया, गिरता गया, ये बंद हो गया। ठीक है जी, मेन thyristor यहां बंद, और यहां पे कैपेसिटर की वोल्टेज पहुंची थी माइनस वी आर। ठीक है, अब इसके बाद क्या हुआ, कैपेसिटर ने एक कांस्टेंट करंट कैरी करना चालू कर दिया भाई, कितना, minus I naught. Sir minus I naught क्यों बोल रहे हो, क्योंकि कैपेसिटर अब ना चार्ज हो रहा है। आपने डिस्चार्जिंग वाला करंट स्टार्टिंग में पॉजिटिव दिखाया ना, तो आप चार्जिंग वाला करंट कैसे दिखाओगे, नेगेटिव। ये देखो, जब कैपेसिटर शुरू में डिस्चार्ज हुआ तो आपने पॉजिटिव दिखाया, तो जब, सॉरी डिस्चार्ज हुआ तो पॉजिटिव दिखाया, तो अब चार्ज हो रहा है तो आप नेगेटिव दिखाओगे। और यहां पे आपके कैपेसिटर की वोल्टेज लीनियरली चार्ज होने लगी up to V S, up to V S, जिसके बाद कैपेसिटर की वोल्टेज हो गई फिक्स। ठीक है जी, और कैपेसिटर का करंट हो गया जीरो, क्योंकि इसके बाद फ्री व्हीलिंग डायोड आ गया ना, इसके बाद आपका फ्री व्हीलिंग डायोड आ गया। तो आप ये देखिए, ये वाला जो टाइम है ये आपका है मोड नंबर थ्री। ठीक है, तो देखो ये है mode one, mode two, mode three. अब ये यहां से यहां तक मेरे बच्चों जो कैपेसिटर की वोल्टेज नेगेटिव रही है ना, ये आपका सर्किट टर्न ऑफ टाइम था। ठीक है, इस दौरान आपका thyristor भी रिवर्स बायस था। ये बात क्लियर हो गई। अब इसमें देखो फॉर्मूले क्या-क्या याद रखने हैं अपने को, मैं आपको फॉर्मूला कराता हूं। देखो भाई, सबसे पहले सबसे important circuit turn off time, V R is V S cos sine inverse I naught by I C P. ये आई सी पी क्या है, पीक कैपेसिटर करंट है, which is V S root over C by L. ठीक है जी। फिर main thyristor turns off at, कब जाके बंद होता है, ये बंद होता है टी टू टाइम पे, which is root L C pi plus sine inverse I naught by I C P. तो ये जो टी टू टाइम है ना, इसका मिनिमम वैल्यू क्या होगा? साइन इनवर्स का मिनिमम वैल्यू जीरो होता है, और इसका मैक्सिमम वैल्यू क्या होगा भाई? मैक्सिमम वैल्यू साइन इनवर्स का पाई बाय टू होता है, ठीक है। और ये पाई बाय टू कब आता है ना, जब साइन इनवर्स के अंदर वन होता है, माने I naught equal to I C P, I naught equal to I C P. ठीक है भाई। मेन thyristor का टर्न ऑफ कितने पे हो रहा है, सर्किट टर्न ऑफ टाइम क्या आ रहा है, फिर मेन thyristor का मैक्सिमम करंट कितना आया, आई नॉट, क्योंकि पहले मोड में आई नॉट रहा फिर गिरने लगा। ऑक्सिलरी thyristor का पीक करंट कितना आया, ऑक्सिलरी thyristor का पीक करंट आया आपका आईसीपी, कैपेसिटर वाला ही करंट तो ले गया था। बस ये चार चीजें, अगर आपको ये चार चीजें पता हैं तो बेटा आपको क्लास बी Commutation पूरी तरह से आता है। अब देखो कई बार क्या करते हैं, क्लास बी Commutation में ना ये डायोड एक लगा देते हैं anti parallel to the thyristor. ये उसी का एक मॉडिफाइड सर्किट है जहां आपने एक एंटी पैरेलल डायोड लगाया है। ये पूछ रहा है भैया इस सर्किट में Commutation हो सकता है या नहीं। हम क्या कहेंगे, देखो in mode one and mode two, पिछले वाले सर्किट का ही mode one and mode two, when TM is on, TM mode two के एंड में बंद हुआ था ना, तो when TM is on ये डायोड ऑटोमेटिकली रिवर्स बायस है, D2 is reverse bias, so D2 does not affect, D2 does not affect mode 1 and mode 2, therefore TM turns off in the same way. TM उतनी ही देर में ऑफ होगा बेटा T2 टाइम पे। ये बात समझ में आ गई? क्योंकि देखो जब दो डिवाइस एंटी पैरेलल लगी होती है ना, दो में से एक समय पे एक ही चालू हो सकती है। जब दो डिवाइसेस एंटी पैरेलल लगी होती हैं तो दो में से एक समय पे एक ही चालू हो सकती है। तो अगर आपका मेन thyristor चालू है तो डायोड बंद रहने वाला है, डायोड आपका बंद रहने वाला है। बात क्लियर हो गई भाई? बात क्लियर हो गई? जल्दी से बताओ, बोलो भाई सभी लोग, ये बात क्लियर है? तो Commutation सेम तरह से होगी, D2 के आने से टर्न ऑफ पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। लेकिन पता है क्या, सर्किट टर्न ऑफ टाइम क्या होगा? Time for which TM is reverse biased. अब ये टीएम रिवर्स बायस कब तक होगा बेटा? ये तब तक होगा टिल D2 conducts. जब तक आपका D2 conduct करेगा ना तब तक टीएम आपका रिवर्स बायस रहेगा। तो यहां पे सर्किट टर्न ऑफ टाइम कितना आता है भाई? यहां पे सर्किट टर्न ऑफ टाइम आता है रूट एल सी। देखो मैं डायरेक्ट फॉर्मूला लिखवा रहा हूं, बस यही चीज मॉडिफाई होती है। जब आप एक एंटी पैरेलल डायोड लगाते हो ना तो सर्किट टर्न ऑफ टाइम का फॉर्मूला बदल जाता है, ये आ जाता है। ठीक है, बस इतना चेंज आएगा, बाकी सारी चीजें सेम रहेंगी पिछले सर्किट जैसी, बस सर्किट टर्न ऑफ टाइम का फॉर्मूला बदल जाएगा। अब जरा क्वेश्चन देखो, for the circuit shown below the conduction time of thyristor, thyristor कितनी देर के लिए कंडक्ट करेगा? लगाओ दिमाग, बहुत इजी क्वेश्चन है। चलो चलो चलो, come on everyone, what is the conduction time of thyristor? <coughs> Rinku बेटा मैक्सिमम 9 पीएम तक चलेगा हमारा मैराथन, ठीक है, और इसके बाद आपका पूरा power electronics वाइंड अप हो जाता है। तो आप लोग मस्त तरीके से 6 वीडियो की जो प्लेलिस्ट है उससे कभी भी power electronics रिवाइज कर सकते हो, मल्टीपल टाइम रिवाइज कर सकते हो, जब चाहो तब रिवाइज कर सकते हो। क्या आ रहा है? शिवम कह रहे हैं सी आ रहा है, बाकी लोग बताइए। देखो यहां पे जो करंट बनेगा वो साइन की फॉर्म में बनेगा, और फिर आप यही बोलोगे बेटा I reverses after omega naught t equal to pi, तो thyristor विल टर्न ऑफ। तो कंडक्शन टाइम कितना हो गया? It is pi root L C pi root सोलह इंटू चार सिक्सटी फोर, तो एट पाई, टेन की पावर माइनस एटीन तो टेन की पावर माइनस नाइन, तो ये आ जाएगा twenty five point one three three nano second. ठीक है, पाई तक चलेगा ना करंट, पाई के बाद रिवर्स होगा, रिवर्स thyristor अलाउ नहीं करेगा तो thyristor बंद हो जाएगा। अगला देखो, a current commutated chopper has the following data. 220 volt DC supply है, peak commutating current is 1.8 times load current, ये बता रहा है आईसीपी इज 1.8 आई नॉट. और मैंने आपको ये बताया भी था ना, आईसीपी आई नॉट से बड़ा होना चाहिए in case of current commutation.
Main thyristor turn off time 20 microsecond, factor of safety 2। इसका मतलब ये होता है देखो कि circuit turn off time is safety factor into T Q, ठीक है। सेफ्टी फैक्टर 2 है तो ये 40 माइक्रोसेकेंड हो गया। लोड करंट है 180, तो ये पूछ रहा है इंडक्टर बताइए, कैपेसिटर बताइए और पीक कैपेसिटर वोल्टेज। देखो यार कैपेसिटर कभी भी सप्लाई से ज्यादा चार्ज तो होता नहीं है commutation सर्किट में, तो ये तो आप डायरेक्टली लिख सकते हो 220, सप्लाई से ऊपर कभी जाएगा नहीं। मेन है आपको I L, sorry, L निकालना है और सी निकालना है। तो पिछले क्वेश्चन में जैसे एल और सी दिया था, टाइम पूछा था, इस बार टाइम वगैरह सब दिया है, एल और सी पूछ रहा है आपसे। करो भाई इसको फटाफट से, करो भाई वाइंड अप इस क्वेश्चन को, कम ऑन एवरीवन। चलिए चलो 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 भाई बना दो इसको, क्या कर रहे हो। देखो वी आर पहले निकाल लेते हैं, V S cos sine inverse I naught by I C P. I C P है 1.8 आई नॉट, 1.8 आई नॉट है 182.925। अब ये जो सर्किट टर्न ऑफ टाइम है बेटा, ये है C V R by I naught, तो यहां से ना आपको सी मिल जाएगा। आई नॉट 180 है, 39.36 माइक्रोफैरेड, तो देखो सी भी आ गया। अब एल चाहिए तो आप ये याद करो कि पीक करंट कितना होता है, ICP VS root C by L होता है। आईसीपी का वैल्यू आपको दे रखा है, ठीक है। ICP is 1.8 into 180, 324 is 220 root C by L, तो एल आ जाएगा ना।
18.147 माइक्रो हेनरी। समझे ये क्या हुआ? आईसीपी जो होता है वो VS root C by L होता है ना, पीक कैपेसिटर करंट या पीक कम्यूटेटिंग करंट भी कह सकते हो। अगला देखो, the commutating components of a current commutated chopper are C L D C load current is 180 ampere, circuit turn off time for main, for auxiliary, total commutation interval. Total commutation interval करिए जरा, करो इसमें आईसीपी निकालो, वीआर निकालो, फिर टीसीएम निकालो। सबसे पहले आप लोग क्या कीजिए ना, आईसीपी निकाल लीजिए। सिर्फ देखो सारा का सारा गेम फॉर्मूले का है। कितना आ रहा है, निकाला किसी ने? निकालते चलो भाई मेरे साथ साथ। 327.95। अब VR is VS cos sine inverse I naught by ICP, ठीक है, VS cos sine inverse I naught by ICP 183.9। अब टीसीएम इस सर्किट में ना टीसीएम और टीसीए दोनों सेम होते हैं, that is C V R by I naught 40.86 micro second, ठीक है। अब ये जो commutation इंटरवल है ना, ये टी टू की वैल्यू पूछ रहा है। टी टू यानी जितने टाइम में thyristor बंद हुआ था, तो वो commutation इंटरवल है कि कितनी देर में आपका टर्न ऑफ होता है।
ये आ रहा है 99.88 माइक्रोसेकेंड, ऑलमोस्ट 100 माइक्रोसेकेंड। बस ये ध्यान रखना है, साइन इनवर्स लेते हुए जो है ना, साइन इनवर्स लेते हुए रेडियन कर लेना, क्योंकि पाई के अंदर जो वैल्यू ऐड होगी that must be in radians. <clears throat> बेटा power electronics में Commutation के अलावा तो कहीं भी ज्यादा फॉर्मूले हैं ही नहीं अनीश याद करने के लिए। मैं तो रेक्टिफायर में भी काफी मिनिमम फॉर्मूले याद कराता हूं। अगर आप मेरा रेक्टिफायर का देखोगे, अ, Marathon Session या कॉम्प्रिहेंसिव कोर्स, मैंने तो बहुत कम फॉर्मूले याद कराए हैं। ये देखो भाई, magnitude across the magnitude of voltage across thyristor when it gets turned off. और देखो फॉर्मूले तभी याद रहते हैं जब आप एक ही कॉन्सेप्ट पे अधिक से अधिक क्वेश्चन लगाते हो। अगर आप ये सोचोगे ना GATE के लिए कि कभी भी मैं लेक्चर्स अटेंड कर लूं, मैं थ्योरी कवर कर लूं, मैं सारे फॉर्मूले याद कर लूं, मैं एग्जाम में कर दूंगा, फॉर्मूले कभी संभाल ही नहीं पाओगे। फॉर्मूला तो क्या है, एक जरिया है आंसर पाने का। तो अगर आपकी टेक्निक बहुत स्ट्रांग है, आप बार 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 क्वेश्चन करके क्वेश्चन सॉल्विंग अपना सॉलिड कर चुके हैं, आप फॉर्मूला भी नहीं भूलोगे। अमन बेटा जब भी पब्लिक होगा मैं एक शॉर्ट्स के थ्रू बता दूंगा, ठीक है। ऐसा किसी के लिए स्पेशल नहीं है कि मैं पहले अनाउंस कर दूंगा या बाद में बता दूंगा, एक ही साथ बताऊंगा शॉर्ट्स के थ्रू। चलो बताओ भाई। देखो जब ये thyristor बंद होता है ना बेटा, तब वीसी आता है वीआर, और वीआर होता है VS cos sine inverse I naught by ICP. अब क्वेश्चन में बोला है रेजोनेंट सर्किट यानी एलसी सर्किट का पीक करंट जो है वो ट्वाइस है लोड करंट से, यानी ICP is 2 times I naught. ये 30 आएगा तो 0.866 वीएस, वीएस दिया है 200 तो 173.2, 173.2, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया, सौरभ ने सही निकाला। एक ये क्वेश्चन और करो। In the circuit shown below, the circuit turn off time of main thyristor is thirty-six four point six five seven. Value of capacitor C required is. वैसे ये अभी मत करो, ये क्लास डी में आएगा, ठीक है, अभी इस पे लौट के कर लेंगे। <coughs> जहां एल और सी एक साथ नहीं होते ना, वो क्लास डी होता है, एल और सी एक साथ होते हैं, दैट इज क्लास सी। देखो अब ये क्वेश्चन GATE का ही अच्छा सवाल आया था। The circuit in a figure is a current commutated DC to DC chopper where THM is the main thyristor, ये ऊपर वाला मेन thyristor है, TH aux is the auxiliary thyristor. ये 10 माइक्रोफैरेड लिखा है, 25.28 माइक्रो हेनरी। बोल रहा है THM को टर्न ऑफ करते हैं किस टाइम के बीच में। THM कितने समय पे बंद होता है? T2 पे होता है, T2 पे होता है। T2 का मिनिमम वैल्यू मैंने क्या लिखवाया इसके अंदर? ये एक ही है बेटा जो ऐसे फॉर्मूले पे आया है क्वेश्चन, जो मैंने अभी आपको फॉर्मूले लिखवाए हैं ना, पाई रूट एल सी। पता है तुम लोग के साथ एक बहुत बड़ी समस्या है, कई बार ना बच्चे जस्ट सिलेबस कंप्लीट करने के जोर में कि भैया हमें तो कैसे भी सिलेबस कंप्लीट करना है, प्रैक्टिस पे ध्यान ही नहीं देते कि देखते जाओ वीडियो, देखते जाओ वीडियो, और फिर पता है लास्ट में पूछते हैं कि सर अब कैसे करें, अब कैसे होगा सर, क्योंकि अब तो हमारे पास टाइम बचा नहीं, हमसे क्वेश्चन हो नहीं रहे, थ्योरी हमको याद है नहीं, तो ना तो हाथ में थ्योरी टिकी और ना ही हाथ में आपके पास न्यूमेरिकल स्किल आई। तो ये ऑनलाइन के अंदर बड़ी दिक्कत वाली बात है, बहुत एंटाइसिंग लगता है, सिलेबस पूरा करना है, सिलेबस पूरा करना है तो लेक्चर देख डालो, बट बेटा जब तक आप प्रैक्टिस नहीं करोगे ना, आप लोग इसी तरह की प्रॉब्लम फेस करोगे। सर सारी चीजें भूली भूली लग रही हैं, सर पहले क्वेश्चन बनते थे अब नहीं बन रहे हैं, क्योंकि आप लोगों ने कभी भी कॉन्सेप्ट पे कमांड हासिल करने की कोशिश ही नहीं की, आपने कभी भी किसी भी टॉपिक को, किसी भी स्किल को परफेक्ट करने की कोशिश नहीं की, आप तो बस ज्यादा से ज्यादा से ज्यादा ग्रैब करने की कोशिश करते रहे। और पता है जो लालच होता है ना, और पढ़ लूं, ये भी पढ़ लूं, वो भी पढ़ लूं, इतना ग्रैब कर लूं, उतना ग्रैब कर लूं, ये इवेंचुअली आपको कहीं नहीं जाने देता, आप वहीं के वहीं खड़े रह जाते हो जहां से आपने तैयारी स्टार्ट की होती है। इसीलिए बेटा एक एक कॉन्सेप्ट पे काम करना जरूरी है। फॉर्मूले याद रखना टफ नहीं है, मुझे कैसे याद रहते हैं, क्योंकि मैं इतनी बार एक ही फॉर्मूले को देख चुका रहता हूं आप लोगों के डाउट्स में, अलग-अलग प्रकार के session में, कभी यूट्यूब पे, कभी प्लस पे, कभी मैराथन में, कभी क्रैश कोर्स में, तो कभी कॉम्प्रिहेंसिव कोर्स में। मैं इतनी बार एक ही चीज को देख लेता हूं, मैं भूलूंगा कैसे बताओ। तो <clears throat> क्या होता है कि जब मैं क्वेश्चन लगाता हूं तो मुझे फॉर्मूला सोचना पड़ता है, फॉर्मूला याद रखना पड़ता है। अगर मैं भी 6-8 महीने किसी चीज को छोड़ दूंगा तो ऑब्वियसली मुझे भी याद नहीं रहेगा, हो सकता है मैं भी फॉर्मूले थोड़े बहुत भूलने लगूं। वो अलग बात है कि उसकी प्रोबेबिलिटी थोड़ी कम हो जाती है, क्योंकि अब इन्हीं चीज़ों को देखते हुए मुझे 10-11 साल हो गए। अब 10-11 साल हो गए तो बहुत डीप रूटेड हो गई हैं चीज़ें। हो सकता है आप लोग एक महीने में भूल जाते हो, तो मुझे वहीं एक साल या 1.5 साल लगे चीज़ों को भूलने में। समझ रहे हो बात को?
क्योंकि आप लोगों की तैयारी भी तो छह आठ महीने एक साल की है, मेरे पास वही चीज़ दस साल की है, तो दस साल में मेरी जो मेमोरी पावर है वो हो सकता है एक साल डेढ़ साल की हो, आपकी एक महीने की होगी। तो बेटा मल्टीपल टाइम रिवाइज करना, फिर ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करना, और साथ साथ ना इस चीज़ पे भी काम करना ज़रूरी है कि कौन से फॉर्मूले इंपॉर्टेंट है जो कि एग्जाम में डिराइव नहीं हो पाएंगे, जिनको याद ही करके जाना है वो याद किए जाएं, और जो फॉर्मूले ऐसे हैं एक या दो स्टेप में आ जाते हैं उनको स्किप कर दिया जाए कि इसको एग्जाम में डिराइव कर लेंगे। आप सारी चीजें याद करने जाते हो ना, इसीलिए फंसते हो। अगले पे आते हैं क्लास सी Commutation, जिसे कहते हैं कॉम्प्लीमेंट्री Commutation. <clears throat> अब देखो इसमें क्या एजम्पशन लेते हैं, assume at t equal to zero, ठीक है, इसको कॉम्प्लीमेंट्री Commutation भी बोला जाता है। एज्यूम कर लो at t equal to zero आपका जो है ना T2 on है, VC जो है VS तक चार्ज्ड है, बस, ठीक है। अब देखो बेटा जब T2 on है और VC पे आपके पास VS voltage है, ध्यान से सुन लीजिए, तो यहां पे T1 off है, T1 off है। अब मेरे भाई अगर T1 off है, आप VT1 निकालने की कोशिश करोगे इसको ऑन लेकर के, तो यहां से जब आप KVL लगाओगे तो आपको क्या मिलेगा, <clears throat> VT1 is VS, तो therefore T1 is in forward blocking mode. ये बात चमक रही है, T1 का वोल्टेज पॉजिटिव आ रहा है, इसीलिए T1 जो है it is in the forward blocking mode. अगर मेरे भाई T1 forward blocking mode में है तो मैं T1 को कभी भी ट्रिगर कर सकता हूं, मैं T1 को कभी भी ट्रिगर कर सकता हूं, ठीक है। तो अगर बेटा मैं t equal to zero पे, at t equal to zero T1 को मैंने ऑन कर दिया, क्या कर दिया, T1 को मैंने ऑन कर दिया। अब जैसे ही T1 को ऑन करता हूं ना, T2 बंद हो जाता है, क्योंकि T2 की वोल्टेज नेगेटिव हो जाती है। इसीलिए तो कॉम्प्लीमेंट्री Commutation बोला कि जैसे ही मेरे बच्चों एक thyristor ऑन होगा दूसरा अपने आप बंद हो जाएगा। अब देखो यहां T1 से करंट कैसे जाएगा, एक करंट तो देखो R1 का ऐसे डायरेक्टली आ जाएगा और दूसरा करंट जो है ना ऐसे R2 से C से होते हुए आएगा।
तो T1 से दो करंट जाएंगे, एक R2C वाला और एक R1 वाला। तो I R1 जो R1 से करंट जा रहा है वो तो सिंपल है VS by R1। ये R2 वाला थोड़ा ट्रिकी है, कैसे? देखो VC की इनिशियल वैल्यू है VS। अब अंडर स्टेडी स्टेट ये जो सप्लाई है ये VC को कैसे चार्ज करेगी, देखना जरा। पॉजिटिव टर्मिनल मेरे भाई, ये जो पॉजिटिव टर्मिनल है ये कैपेसिटर के नेगेटिव से जुड़ेगा और ये वाला पॉजिटिव VS के नेगेटिव से। तो आपको नहीं लगता सप्लाई से माइनस VS तक चार्ज करने की कोशिश कर रही है? आरसी सर्किट के through supply is trying to charge the capacitor up to minus VS। तो अब अगर आप VC की इक्वेशन लिखते हो तो VC infinity plus zero minus infinity e to the power minus T by R two C. तो मैं क्या कहता हूं, देखिएगा, T2 is reverse bias till VC is greater than equal to zero. ऐसा क्यों सर? क्योंकि देखो VT2 minus VC है, तो जब तक VC positive रहेगा VT2 negative रहेगा, यानी T2 रहेगा रिवर्स बायस में। तो minus VS plus two VS E की power minus T by R two C is less than equal to zero. तो यहां से पता है टी क्या आता है, less than R two C L N two. ये हो जाता है circuit turn off time of thyristor 2, क्योंकि जितनी देर तक रिवर्स बायस रहता है वही सर्किट टर्न ऑफ टाइम है। अब मेरे बच्चों अगर आपको I R to चाहिए तो आप minus C D V C by D T कर लो। सर माइनस सी क्यों, प्लस क्यों नहीं? क्योंकि देखो करंट पॉजिटिव से निकल रहा है। जब भी कैपेसिटर के पॉजिटिव टर्मिनल से करंट निकले, ठीक है, पॉजिटिव टर्मिनल से करंट निकले तो आप minus C D V by D T करते हैं, पॉजिटिव में एंटर करे तो plus C D V by D T. तो minus C D V by D T अगर करोगे तो it will come out to be two V S by R two E to the power minus T by R two C, ठीक है, E to the power minus T by R two C. तो इससे आपके पास I T one क्या बन गया, V S by R one, ये आ गया ना। अगर मैं आपसे इसका मैक्सिमम वैल्यू पूछूं भाई, मैक्सिमम वैल्यू तो ये आएगा ई की पावर वाली टर्म को आप वन कर लीजिए, ये हो गया, है ना। तो जब ये मोड खत्म होगा तब तक कैपेसिटर माइनस वी एस तक चार्ज हो चुका रहेगा, यानी capacitor would be charged with V S in opposite polarity. तो अब मोड नंबर टू में क्या होगा, देखो अब कैपेसिटर की इनिशियल वोल्टेज आप ना माइनस वी एस लेंगे, इसकी वजह से क्या होगा ना, T two in forward blocking mode. तो आप क्या कीजिए, आप टी टू को फायर कर दीजिए, ट्रिगर कर दीजिए at T equal to zero. इससे क्या होगा ना, जो टी वन है वी टी वन वो वी सी के बराबर आ जाएगा माइनस वी एस, तो ये रिवर्स बायस हो जाएगा ऑफ। यानी जैसे ही आपने टी टू को ट्रिगर किया टी वन बंद हो गया, जब आपने टी वन को ट्रिगर किया था तो टी टू बंद हो गया था, इसीलिए बोलते हैं कॉम्प्लीमेंट्री Commutation, क्योंकि यहां दो में से एक समय पे एक ही thyristor कंडक्ट करेगा। अब देखो टी टू में से दो करंट जाएंगे, एक तो are to का सीधे सीधे, एक आर वन और सी का। तो I R two is V S by R two. अब ये जो आर वन सी है ना, ये एक आर सी सर्किट बना रहा है जिसके अंदर इनिशियल वोल्टेज तो आपका है minus V S, steady state में देखो ये क्या होगा, प्लस से प्लस, माइनस से माइनस। तो स्टेडी स्टेट में जो सोर्स है वो इसको चाहता है चार्ज करना अप टू प्लस वी एस, सही बात है ना, सोर्स इसको चाहता है चार्ज करना अप टू प्लस वी एस। तो आप जब वीसी की इक्वेशन लिखते हो, VC infinity plus zero minus infinity, अब की बार आर वन सी, तो आप बोलोगे बेटा T one is reverse biased till VC is less than equal to zero, क्योंकि वी टी वन वीसी के बराबर है। जब तक वीसी नेगेटिव रहेगा टी वन की वोल्टेज नेगेटिव रहेगी, T one will be reverse biased. <clears throat> तो V S E to the power minus T by R one C, तो T will be less than equal to R one C L N two, ये आ जाएगा R one C L N two. तो ये जो है ना सर्किट टर्न ऑफ टाइम आ गया फॉर thyristor वन। अब यहां पे देखो करंट पॉजिटिव में घुस रहा है, तो I R to को आप लिख सकते हो C D V C by D T, जिसका मतलब है two V S by R two E to the power minus T by R two C, sorry two V S by R one.
अब यहां से सोचो तो I T to दो करंट का सम है, V S by R two plus two V S by R one E to the power minus T by R two C. तो I T to का मैक्सिमम वैल्यू अगर निकालना है, फिर से बेटा आप एक्सपोनेंशियल वाले टर्म को वन कर दोगे <clears throat> तो ये दो पॉसिबिलिटी है, समझ गए? कॉम्प्लीमेंट्री Commutation क्यों बोला? एज सून एज आप एक thyristor को ऑन करते हो दूसरा अपने आप बंद हो जाता है। तो इसके अंदर इंपॉर्टेंट रिजल्ट्स क्या-क्या हैं देखिए। पीक करंट ऑफ T one ये कितना है, V S by R one plus two V S by R two. R one T one वाला रेजिस्टेंस है, are to जो है टी टू वाला है। I T to peak ये कितना है, V S by R two plus two V S by R one. ठीक है, circuit turn off time of first thyristor R one C L N two of second thyristor R two C L N two. ठीक है, अब पता है बहुत बार क्या होता है, आपसे कैपेसिटेंस निकालने के लिए बोलेगा, तो आप क्या कर सकते हो, देखो <clears throat> T C one is safety factor into T Q one, T C two is safety factor into T Q two. तो आप अगर एक कैपेसिटेंस ऐसे निकालते हो सी वन, टी सी वन के आधार पे आपने निकाला, आपने एक कैपेसिटेंस का वैल्यू टी सी टू के आधार पे निकाला, लेकिन दोनों में से कौन सा लें? मैं कहता हूं बेटा दोनों में से ना आप मैक्सिमम लो। क्यों सर? क्योंकि देखो सी जितना बड़ा होगा उतना ज्यादा सर्किट टर्न ऑफ टाइम होगा, R C L N two है ना, तो उतना ज्यादा सर्किट टर्न ऑफ टाइम होगा, तो उतनी ही आसानी से आपकी डिवाइस बंद हो सकती है। क्योंकि ज्यादा देर के लिए रिवर्स बायस करोगे तो श्योरिटी है कि बंद हो जाएगी, कम देर के लिए रिवर्स बायस करोगे तो ऐसी कोई श्योरिटी नहीं है। <clears throat> क्लियर है सुप्रियो मेरे भाई? जो मैं ब्रह्मास्त्र बैच के अंदर नोट्स दे रहा हूं या पीडीएफ प्रोवाइड कर रहा हूं, शॉर्ट नोट्स ही तो दे रहा हूं तुमको। और भाई अगर तुम्हें और शॉर्ट नोट्स बनाने हैं तो थोड़ा सा मेहनत तो तुमको भी करना पड़ेगा।
अब एक चीज बताओ यार, यूट्यूब पे फ्री ऑफ कॉस्ट आप क्या एक्सपेक्टेशन लेके बैठे हो? मैंने सारे सब्जेक्ट कॉम्प्रिहेंसिव पढ़ा दिए, क्रैश पढ़ा दिया, मैराथन फॉर्म में पढ़ा दे रहा हूँ, कॉम्प्रिहेंसिव के नोट्स प्रोवाइड कर दिए, क्रैश के नोट्स प्रोवाइड कर दिए, स्पेशल क्लासेस में क्वेश्चन करा दिए। अब शॉर्ट नोट्स तो कम से कम बना लो कि भैया कौन कौन से पॉइंट्स इंपॉर्टेंट हैं अगर आपको अप, अपने हैंड रिटन चाहिए, क्योंकि हैंड रिटन में क्या होता है ना बेटा, अगर आपकी खुद की लिखाई होती है तो ज़्यादा चीज़ें याद होती हैं। अगर मैं लिख के भी दे दूंगा ना शॉर्ट नोट्स, तो हो सकता है कोई ऐसी बात हो जो आप अक्सर भूल जाते हो वो उस शॉर्ट नोट्स में ना हो, क्योंकि मेरे हिसाब से वो ऑब्वियस सी चीज़ है, वो तो हर बच्चे को याद ही रहती है। तो शॉर्ट नोट्स अपने जो होते हैं ना वो हमेशा खुद बनाने चाहिए, और उसका रीज़न क्या है कि हम क्या बातें भूलते हैं, हम क्या कॉमन मिस्टेक करते हैं, वो हमको लिखनी चाहिए। ठीक है, अगर टीचर बना के भी दे देगा ना शॉर्ट नोट्स तो वो कॉमन टू ऑल होगा, और एक ही चीज सबके लिए काम नहीं आ सकती कभी भी, क्योंकि हर बच्चे की प्रॉब्लम अलग है, हर बच्चे की मेमोरी अलग है, हर बच्चे की मिस्टेक्स भी अलग है। चलो अब लास्ट पे आते हैं क्लास डी Commutation. <clears throat> बेटा ये होती है वोल्टेज Commutation. यहां एजम्पशन क्या होती है, और सुप्रियो भाई देखो मेहनत तुमको भी करनी पड़ेगी, है ना। आप ये एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि आपका टीचर सारी मेहनत कर दे और हमको कुछ नहीं करना पड़े। अगर ऐसे रैंक आती होती तो सभी बच्चे ले आते, फिर कुछ चुनिंदा बच्चे क्यों लाते? मेहनत करने में क्यों पीछे हटते हो भाई? VC zero class B की तरह कैपेसिटर फुली चार्ज्ड है VS तक, लोड इज हाईली इंडक्टिव, तो आई नॉट इज कांस्टेंट. ठीक है, अब देखिए जब VC बेटा VS तक चार्ज है तो VC सबसे पहले क्या ढूंढेगा? डिस्चार्ज होने का रास्ता खोजेगा। इसे ना यहां पे डिस्चार्ज होने का बड़ा आसान सा रास्ता मिल सकता है, लाइक this, LC circuit बना के, है ना, बड़ा आसान सा रास्ता है, thyristor भी मना नहीं करेगा। तो देखो मोड वन में क्या होता है, कैपेसिटर डिस्चार्जिंग का पाथ ढूंढता है थ्रू द मेन thyristor. ये करंट है आईसी, ये लोड में जा रहा है आई नॉट, ये मेन thyristor का करंट I am. अब यहां पे आईसी क्या होगा, VS root C by L sine omega naught T. तो ICP sine omega naught T, ठीक है, ICP sine omega naught T. अब इसके बाद क्या होगा, अब यहां पे VC को आप लिखोगे VS cos omega naught t, ये हुआ V S cos omega naught t. अब I am क्या हुआ, I naught plus I C, I naught plus I C, तो I naught plus I C P sine omega naught t. अब देखो क्या होता है बेटा, यहां पे ये जो डायोड है ना, जैसे ही आपका पाई के आगे आप जाओगे, यानी पाई रूट एल सी वाले टाइम के आगे, तो आईसी रिवर्सेस। जैसे ही आईसी रिवर्स होने की कोशिश करेगा, आपका डायोड तुरंत ऑफ हो जाएगा। ठीक है, diode will turn off, diode एकदम से ऑफ हो जाएगा। अगर मेरे बच्चों डायोड एकदम से ऑफ हो जाता है आपका, ठीक है, अगर आपका डायोड एकदम से ऑफ हो जाता है तो उस समय पे वीसी क्या आएगा, माइनस वीएस। तो कैपेसिटर माइनस वीएस तक चार्ज हो चुका है। ठीक है, कैपेसिटर ने बेसिकली अपनी पोलैरिटी रिवर्स कर ली है टी टाइम पे, टी वन टाइम पे, और ये हो गया है माइनस वीएस। अब देखो मोड टू में हमारा कैपेसिटर उल्टी दिशा में चार्ज है, जिस कारण से ये जो आपका ऑक्सिलरी thyristor है ना, इसका वोल्टेज अगर आप देखोगे, ये तो ऑन ही है, ये तो शॉर्ट सर्किट की तरह मान लो। अगर आप वी टी टू देखोगे तो ये वी एस आएगा, तो इसका मतलब क्या हुआ, टी टू है फॉरवर्ड ब्लॉकिंग मोड में। तो सर हम इसको ट्रिगर क्यों नहीं कर रहे? बेटा इसको ट्रिगर इसलिए नहीं कर रहे क्योंकि जैसे ही इसको ट्रिगर करूंगा ना, टी वन बंद हो जाएगा। क्यों सर? क्योंकि मेरे बच्चों अगर आप सिर्फ इतना सर्किट देखो, सिर्फ अगर आप इतना सर्किट देखो तो आपको एक क्लास सी जैसा ही नजर आएगा। अगर सिर्फ आप इतना सर्किट देखो ना तो this is similar to class C, कि दो thyristor के बीच में एक कैपेसिटर लगा है। सोच के देखो, तो जैसे ही आप एक thyristor को ट्रिगर करोगे दूसरा बंद हो जाएगा, करेक्ट? जैसे ही आप एक को ट्रिगर करोगे दूसरा बंद हो जाएगा। तो अगर मैं टी टू को ट्रिगर कर दूं बेटा पाई रूट एलसी पे, तो पाई रूट एलसी पे टी वन बंद हो जाएगा, यानी टी वन की ड्यूटी साइकिल या ऑन टाइम फिक्स हो गया पाई रूट एलसी। लेकिन एक चॉपर में मैं कभी भी ड्यूटी साइकिल या ऑन टाइम फिक्स नहीं रखना चाहता, ऑन टाइम मेरे कंट्रोल में रहना चाहिए। इसीलिए मैं जितनी देर तक टी वन को ऑन रखना चाहूंगा तब तक मैं टी टू को ट्रिगर नहीं करूंगा। ठीक है, T two is not triggered. Logic clear हो रहा है क्या है? अगर मैं टी टू को इमीडिएटली ट्रिगर कर दूं <clears throat> तो टी वन का जो ऑन टाइम है ना वो हमेशा पाई रूट एलसी ही रहेगा। फिर किस बात का चॉपर, ऑन टाइम तो फिक्स हो गया। Until T on. तो हमारा ये कहना है बेटा कि TM must remain on till T on so that <coughs> so that we can control T on duty cycle and hence V naught. आप टी ऑन को कंट्रोल करना चाहते हो तो आपका ये जो टाइम है ना पाई रूट एल सी से लेके टी ऑन तक, आप यहां कुछ भी नहीं करेंगे, ये आपका वेटिंग पीरियड हो गया। मुझे बताओ सबको ये लॉजिक क्लियर हुआ? मैं चाहता हूं टी ऑन मेरे हाथ में रहे कि मेन thyristor कब बंद होगा, उसके लिए मैंने वेट किया till the time T on. अब टी ऑन टाइम के बाद at T equal to T on, T2 is triggered. अब T2 जैसे ही ट्रिगर होगा बेटा, T1 reverse bias हो जाएगा और ऑफ हो जाएगा। सही है। अब लोड को तो आई नॉट करंट चाहिए ना भाई, तो ये आई नॉट करंट कैपेसिटर से होते हुए T2 से होते हुए लोड में जाएगा और VTM मेन thyristor की जो वोल्टेज है, <clears throat> पहले तो देखो I naught flows through C T A and load, और ये जो मेन thyristor की वोल्टेज है ना ये VC के बराबर आ गई, तो TM तब तक रिवर्स बायस रहेगा तब तक जब तक VC नेगेटिव है। अगर VC पॉजिटिव हो गया तो ये फॉरवर्ड ब्लॉकिंग मोड में आ जाएगा ना, तो जब तक ये नेगेटिव है तब तक T1 आपका रिवर्स बायस है। अब आप क्या लिखेंगे, C D V C by D T, क्योंकि कांस्टेंट करंट कैरी कर रहा है ना आई नॉट. अब ये वाला टाइम शुरू कहां पे हुआ था बेटा, टी ऑन पे, यहां पे था ये माइनस वी एस, तो यहां से जब आप इंटीग्रेशन करोगे, अब अगर आपको सर्किट टर्न ऑफ टाइम चाहिए ना तो आप वीसी को जीरो रख दीजिए, Circuit turn off time of main thyristor is C V S by I naught. जैसे क्लास बी में C V R by I naught आता है ना, यहां C V S by I naught. Sir यहां तो टी माइनस टी ऑन था बेटा, वो इंटरवल को ही सर्किट टर्न ऑफ टाइम कह रहा हूं, ये मत सोचना T C M minus T on करेंगे। टी माइनस टी ऑन वाला जो टाइम है that is the circuit turn off time. अब मैं कहता हूं at T equal to T four V C आपका फुल चार्ज हो जाए वी एस तक। तो देखो T four minus T on कितना आ गया, two C V S by I naught यानी टू टी सी। तो इतनी देर में आपका कैपेसिटर फुली चार्ज हो जाएगा। इसके बाद after T four free wheeling diode on होगा एंड कैरीज आई नॉट. उसके बाद आई नॉट फ्री व्हीलिंग डायोड से बहने लगेगा, बस, ठीक है। तो देखो मोड फोर के अंदर यहां फ्री व्हीलिंग डायोड ऑन हो गया और ये देखो आई नॉट करंट जो है आपका फ्लो कर रहा है इससे, ये वी एस है तो वी टी एम की वैल्यू वी एस है। अब ये किस में है, ये फॉरवर्ड ब्लॉकिंग मोड में है। तो सर इसको दोबारे से कब ट्रिगर करेंगे बेटा, टी टाइम के बाद। जैसे चॉपर में आप जानते हो ना, आपका स्विच जीरो से डी टी तक ऑन होता है, फिर टी से टी प्लस डी टी तक ऑन होता है, तो आप टी एम को अगेन ट्रिगर करोगे एट कैपिटल टी, यानी एक साइकिल पूरी होने के बाद, ठीक है। और फिर ये कितनी देर तक कंडक्ट करेगा, टी से टी प्लस डी टी तक। तो वही तो मैं कंट्रोल कर रहा था ना, ड्यूटी साइकिल या T on by waiting. Auxiliary को ऑन ना करके मैंने अपने हाथ में रखा स्विच का ऑन टाइम या उसकी ड्यूटी साइकिल। अब देखो इसके फॉर्मूलेज अगर समराइज कर दें हम लोग, देखो सबसे पहले circuit turn off time of main thyristor C V S by I naught, circuit turn off time of auxiliary thyristor, ये रिवर्स रहता है बेटा पाई बाय टू एंगल के लिए 90 डिग्री के लिए, I T M peak. अब मोड वन के अंदर ना thyristor से कैपेसिटर और लोड दोनों का करंट गया था, इसीलिए I naught plus I C P.
I T A peak auxiliary thyristor mode 3 में आया था और इसने लोड का करंट कैरी किया था आई नॉट, ठीक है। टी ऑन का मिनिमम वैल्यू, आप चाहते तो मोड 2 वाला वेटिंग पीरियड हटा देते तो टी ऑन का मिनिमम वैल्यू होता पाई रूट एल सी। अब वी नॉट एवरेज, देखो ये फॉर्मूला ऐसा है जो आपने अभी तक किसी भी चॉपर में नहीं देखा, बट वो यहां पे पढ़ना जरूरी होता है। T on plus two T C, two T C क्यों? क्योंकि उतनी देर तक भी लोड से सप्लाई कनेक्टेड थी थ्रू द कैपेसिटर। अगर आपको वी नॉट का मिनिमम वैल्यू चाहिए ना, तो आप टी ऑन की जगह मिनिमम वैल्यू डाल दीजिए pi root L C plus two T C by T. अच्छा देखो, अगर आर लोड होगा तो ये पूरा क्लास सी Commutation हो जाएगा। अभी तो आपने हाईली इंडक्टिव लोड माना है ना, अभी तो आपने हाईली इंडक्टिव लोड माना है। अगर उसकी जगह आपका आर लोड होता तो ये जो टीसीएम है ना, ये हो जाता R C L N two. क्या हो जाता? R C L N two. ये क्लास सी Commutation की तरह ही बन जाता, ठीक है। अब देखो एक क्वेश्चन हम अभी छोड़ के आए थे ना, वो देखते हैं पहले, ये वाला देखो। अब यहां पे देखो एक आर लोड लगा है, तो इसका फॉर्मूला सेम एज क्या आएगा, क्लास सी Commutation. तो आप लिखेंगे 34.657 is 10 into C into L N two, ठीक है। तो यहां पे सी क्या आ जाएगा बताओ, फिफ्टी सॉरी फाइव माइक्रोफैरेड ए। चमका, अगर आर लोड है तो क्लास सी वाला लगाना, otherwise C V S by I naught. Clear हो गया ना सबको? अब ये देखो, अब voltage commutated circuit is shown in the figure if the turn off time, बेटा यही दो लोड चलेंगे, या तो हाईली इंडक्टिव या आर। लोड में कैपेसिटेंस नहीं लगाते चॉपर्स के अंदर। If the circuit turn off, if the turn off time of SCR is 50, safety margin is 2, minimum value of capacitor. ठीक है, आपको ये जो सर्किट, ये जो टर्न ऑफ टाइम दिया है ना scr का, ये क्या होगा, डिवाइस टर्न ऑफ टाइम। ये क्या होगा, डिवाइस टर्न ऑफ टाइम। तो आपको इससे टीसी निकालना पड़ेगा। करिए जरा इसे, ए आ रहा है 100 माइक्रोसेकेंड, ठीक है। अब रेजिस्टेंस आपको 50 दे रखा है, और ये पता है मिनिमम वैल्यू क्यों बोल रहा है? क्योंकि आप इससे अधिक तो ले सकते हो सी, आप इससे छोटा नहीं ले सकते। अधिक क्यों ले सकते हैं सर? अगर बेटा आप अधिक लेंगे तो आपका सर्किट टर्न ऑफ टाइम ज्यादा होगा, यानी ज्यादा देर के लिए रिवर्स बायसिंग आएगी। ज्यादा देर के लिए रिवर्स बायस आने का मतलब है श्योरिटी है कि डिवाइस आपकी बंद हो जाएगी। कम देर के लिए रिवर्स बायस आया तो एक रिस्क है कि अगर डिवाइस बंद नहीं हुई अच्छे से तो दिक्कत हो जाएगी। इसीलिए सी का ये मिनिमम वैल्यू है। सर्किट टर्न ऑफ टाइम ज्यादा होना बुराई नहीं है, अच्छाई है। सर्किट टर्न ऑफ टाइम क्या बताता है? आप कितनी देर तक रिवर्स बायस रखते हो। ज्यादा देर रिवर्स बायस रखोगे तो you are making sure that your device turns off satisfactorily. चलिए अगला देखिए, यहां पे आपसे पीक करंट पूछ रहा है through the main and the auxiliary thyristor. ये दे रखा है बेटा 0.1 माइक्रोफैरेड कैपेसिटर, इंडक्टेंस दिया है 1 मिली हेनरी, ये है 200 वोल्ट, आई नॉट दे रखा है 10, ठीक है, ये आई नॉट दे रखा है 10 एम्पियर। बताओ जरा। और देखो भाई, जिस तरह का रिस्पॉन्स तुम लोग का मैराथन्स के लिए आ रहा है उस हिसाब से तो मुझे नहीं लगता, क्योंकि मैंने 14 मैराथन प्लान की थी, 2 3 4 नहीं 14, तो यार 14 के लिए मैं मोटिवेशन कहां से लाऊंगा भाई ऐसी अटेंडेंस पे। क्या आ रहा है? ए आ रहा है, परफेक्ट। देखो पहले आईसीपी निकाल लो, VS root over C by L, 200 2 ampere. Main thyristor का पीक करंट इज 10 प्लस 2 यानी 12 एम्पियर। ऑक्सिलरी का peak current is I naught which is 10 ampere.
ठीक है, विच इज 10 एम्पियर। अगला देखिए भाई, the device S1 is the main switching device, S2 is the auxiliary commutation device. S1 is rated for 400 volt 60 ampere, S2 is rated for 400 volt 30 ampere. Load current is 20 ampere. Load current is 20 ampere. Duty ratio is 0.5. The peak current through S1. Mayank बेटा आपकी बात सही है कि आप लोगों को ज़रूरत है मैराथन सेशंस की, आप लोगों को ज़रूरत है रिवीजन की, लेकिन आप ऑनेस्टली बताओ आपको दिख रही है बेटा अटेंडेंस देख के नीड? मतलब कोई भी इनिशिएटिव लाते हैं ग्रेजुअली ग्रेजुअली उसको फॉर ग्रांटेड लिया जाने लगता है, तो पॉइंट ही क्या रह जाता है भाई। <clears throat> अब ये देखो मुझे ऑलमोस्ट दो ढाई हफ्ते से बहुत ज़्यादा कोल्ड और कफ है, लेकिन आपकी एक भी क्लास ऑफ नहीं हुई है। जब मैं इतना कंसिस्टेंट हो सकता हूँ बीमार होते हुए, तो आप लोग को तो मुझसे ज़्यादा कंसिस्टेंसी दिखानी चाहिए। आईसीपी क्या होता है? VS root over C by L, 20 ampere. तो I S one peak is I naught plus ICP, that is 40 ampere. और क्लास डी Commutation में देखो ऐसा जरूरी नहीं है कि कैपेसिटर का करंट आपका लोड से ज्यादा हो, वो रिक्वायरमेंट किसमें है? क्लास बी में है। अगला देखिए जरा, in the circuit shown below VS is 230, L 20, C 40, load current है 120, peak current through the capacitor, also the main and auxiliary thyristor, circuit turn off time of main and auxiliary. ठीक है, सारा डेटा तो दे रखा है, निकालो जरा। पहले कैपेसिटर का पीक करंट निकाल दो भाई। पहले पार्ट में पहले मुझे आईसीपी बता दीजिए। तो अब आप गेट के देखोगे ना, सारे Commutation के जो क्वेश्चन है सारे फॉर्मूला बेस्ड आपको नजर आएँगे।
325.27। अब मेन thyristor का peak that is I naught plus ICP है ना, क्लास बी में आई नॉट होता है, इसमें आई नॉट प्लस आईसीपी 445.27। ऑक्सिलरी का peak is I naught, that is 120 ampere. 120 ampere. Circuit turn off time of main and auxiliary thyristor, TCM is CVS by I naught, 40 into 230 by 120, 76.66. TCA is pi by 2 root LC. L और C कितना है? 20 into 40, 44.428। ठीक है, ये आ गया। क्या बात है भाई सुभाषीष, बहुत ही बढ़िया। अगला देखिए जरा, consider the chopper circuit shown below. The chopper operates at forty, uh, 400 hertz, 50% duty cycle. Load current is ripple free at 10 ampere. ठीक है, और assuming the input voltage 200, turn off time of THM. बहुत इजी है बेटा, turn off time of main thyristor मांग रहा है, फटाफट बता दो। Turn off time available, available का मतलब होता है सर्किट टर्न ऑफ टाइम, और कितनी देर में बंद होता है actually, that is the device turn off time. कितना हम उसे दे रहे हैं, that is the circuit turn off time, तो वो ज्यादा ही होना चाहिए। बताइए क्या आ रहा है, बोलो भाई। <clears throat> अरे घोंचुओ, सिंपल सा तो फॉर्मूला है, two into two hundred by ten, forty micro second. ठीक है, अगला देखो, in the chopper circuit shown main thyristor is operated at a duty cycle of 0.8 which is much larger than the commutation interval. ठीक है, शिवम बेटा तो करंट वाले क्रैश कोर्स से कर लो ना, ब्रह्मास्त्र से। काहे उम्मीद बैच के पीछे पड़े हो? ब्रह्मास्त्र में करा तो रहा हूं मैं सारा का सारा क्रैश कोर्स। अब बेटा मैं कहां से दो साल पुराने पीडीएफ बीन के निकालूंगा? तुम भी गजब बात करते हो, उतनी देर में तो ये टीवी भी चेंज हो चुका पिछले दो साल में, खराब हो जाता है, बदल जाता है। तो दो साल पुराने नोट्स तुम ढूंढने की बात करो, क्योंकि वो जो कोर्स लगा है वो GATE 2022 के लिए नहीं, 2022 कहां, 2021 के लिए लगा होगा, ठीक है। हाँ जी, ये जो बोल रहा है ना duty cycle is much greater than commutation interval, पता है इसका क्या मतलब है? अभी आपने पढ़ा T on plus two T C by T. अब यहां टी ऑन ये बोल रहा है ना much much greater than two T C है, जिसका मतलब V naught average is simply D V S, तो point eight into hundred is eighty, ये कहना चाह रहा है ये, ठीक है। If maximum allowable reapply dV by dt है ना, reapply dV by dt is 50 volt per microsecond, what is the minimum value of C1? अब आप ये देखिए, अगर यहां 80 वोल्ट आ रहा है तो यहां पे 10 एम्पियर करंट आएगा। अब बेटा जब टीएम ऑफ होता है ना, dV by dt तब देखा जाता है जब डिवाइस ऑफ होती है, तभी तो बोलते हैं फॉल्स ट्रिगरिंग आ सकती है हाई dV by dt पे, तब आपका आई नॉट करंट ऐसे फ्लो करता है। तब ये जो टीएम का वोल्टेज होता है ना वो वीसी के बराबर होता है, तो dV by dt is dVC by dt is I by C which is 50। तो यहां से C पता है कितना आ जाएगा, ten by fifty point two microfarad. चमका ये लॉजिक क्या हुआ, जब मेन thyristor बंद हो जाता है बच्चों, तब आपका जो करंट है वो कैपेसिटर से पास होता है। लोड के पहले आपने एक इंडक्टेंस लगाया है, जिस कारण से हमने क्या माना है, आई नॉट को कांस्टेंट मान लिया 10 एम्पियर। तो कैपेसिटर से 10 एम्पियर अगर आएगा तो उसका dV by dt कितना होना चाहिए, 50। तो वहां से C मिल गया 0.2 माइक्रोफैरेड। ठीक है भाई, चलो तो दैट्स इट फॉर टुडे। और बेटा GATE 2024 के एस्पिरेंट्स के लिए लास्ट कॉल है, क्योंकि ये जो सेविंग है अप टू 52% ये आपका कल रात को ऑफर एक्सपायर हो जाएगा। अभी Unacademy आपको 12 और 15 मंथ्स पे 3 मंथ्स एक्स्ट्रा भी दे रहा है और प्राइसिंग भी मिनिमाइज करके दे रहा है। तो फटाफट से ज्वाइन कर लो कल रात से पहले, क्योंकि इसमें आपका GATE 2024 आराम से कवर हो जाएगा।
और 2023 जो है तीन महीने से भी कम दूरी पे है, तो यहाँ पे आप पर मंथ पेमेंट करके आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन का हिस्सा बन सकते हो at thirty one hundred rupees per month, जिसमें एक्सक्लूसिव टेस्ट सीरीज है, वन टू वन मेंटोरशिप है, प्रिंटेड मटेरियल आपके घर भेजा जा रहा है। हाँ, ये वोल्टेज Commutation है भावना। और देखिए आप लोग बेटा फोर मंथ की टेस्ट सीरीज परचेज कर सकते हो, अब इसको डिले मत करो। इसमें सत्तर से भी ज्यादा टेस्ट आपको मिल रहे हैं सिर्फ फाइव हंड्रेड रुपीज के अंदर। इसमें part test, subject test, mock test और मल्टी सब्जेक्ट टेस्ट भी है। और यहां अगर आप ANKIT ESE कोड लगाते हो तो इस पे भी आपको टेन परसेंट ऑफ मिल जाएगा। यहां जाके आप स्पेशल क्लासेस देख सकते हो। मैंने power electronics के सारे पीवाईक्यू करा रखे हैं, तो आप मेरे साथ पीवाईक्यू कर सकते हैं। और Unacademy ज्वाइन करोगे तो प्लस और आइकॉनिक दो ऑप्शन है, दोनों में टॉप टीचर है, ऐप पे पूरा स्टडी मटेरियल है, टेस्ट सीरीज है आपकी। इसके अलावा आइकॉनिक वाले बच्चों के लिए नए क्वेश्चन के लिए वीडियो सोल्यूशन मिलेगा, प्रिंटेड नोट्स घर पे भेजे जाएंगे, one to one mentorship, strategy और स्टडी प्लान, और open house session will be interactive via audio. बेटा कल नहीं है मशीन की क्लास, अब मंडे है, मंडे से सैटरडे चलेगी। हम लोग ने बेटा कंपीट फीचर लॉन्च किया है, जहां आप वन ऑन वन कंपीट कर सकते हो अपने फ्रेंड्स के साथ, पीयर्स के साथ। हर कंपटीशन होगा पांच क्वेश्चन का, जिसमें आपकी टाइमिंग और एक्यूरेसी पे आपको पॉइंट्स मिलेंगे। जो जीता वही सिकंदर, और उसके पॉइंट्स बढ़ेंगे, उसकी रैंकिंग बढ़ेगी। रैंकिंग हर कंपटीशन के बाद अपडेट होगी, तो यहां से आपका जो टेस्ट देने का डर है ना वो निकल जाएगा, और टेस्ट देना इतना एंजॉयबल एक्टिविटी हो जाएगा कि आप चाहोगे दिन में कम से कम दस से बारह बार कंपीट करना। और आप जब Unacademy ज्वाइन करते हो बेटा तो आप प्लान डिसाइड करोगे, प्लस और आइकॉनिक में सारे फीचर्स हैं, लाइट में सिर्फ टेस्ट सीरीज है, और वहां पे आप कोड लगा दोगे ANKIT ESE to get the maximum discount. कल रात तक आप फिफ्टी परसेंट सेविंग कर सकते हो on twelve months and fifteen months subscription, ठीक है। और फाइनेंशियल इशू है बेटा तो आप ईएमआई के लिए जा सकते हो, जहां आप मंथली फीस पे कर सकते हो। मात्र दो घंटे में ईएमआई अप्रूव होती है। पेपर वर्क के नाम पे सिर्फ आधार कार्ड, पैन कार्ड देना है और you can repay it in a flexible amount of time. twenty twenty four के लिए चौबीस तारीख से आदित्य सर का एनालॉग आ रहा है। उड़ान बैच हम लोग स्टार्ट करें for both electrical and ECE। twenty three के लिए हमारा आरआई भी चल रहा है, जिसमें मैथ्स और नेटवर्क हमारा कल तक खत्म हो जा रहा है। इसके अलावा इलेक्ट्रिकल का मशीन्स चल रहा है, मंडे से तीन बजे इसके अंदर एनालॉग स्टार्ट होगा। ईसी वालों का भी मैथ्स नेटवर्क खत्म हो जा रहा है, उनका ईडीसी चलेगा रात साढ़े आठ बजे और दिन में तीन बजे चलेगा उनका एनालॉग का रिवीजन। ये मेरा टेलीग्राम चैनल है बेटा, यहाँ पीडीएफ शेयर हो जाएगी, तो इसको ज्वाइन कर लीजिए। इमीडिएटली आफ्टर द session आपको पीडीएफ मिल जाएगी। और कम्युनिटी पे मेरा अदर स्टडी मटेरियल है, वहां आप मेरे साथ इंटरेक्ट भी कर सकते हो। Unacademy होम पेज पे जाना, कम्युनिटी में डिस्कवर पे, वहां आपको मेरा कम्युनिटी मिल जाएगा और मेरा एनालॉग और कंट्रोल का स्टडी मटेरियल भी मिल जाएगा। So thank you everyone, I hope you enjoyed the session. फिर अब हम लोग मिलेंगे मंडे 12 बजे ब्रह्मास्त्र बैच के साथ for electrical machine. Let's crack it.